क्या हो रहा है? इक ट्रक कितने खाता है? कहां कहां जाते हो आप ट्रक लिखरे? कांक रोली- कांक रोली से मोजदी मोजदी से जाती है कहां जागर आप किसी गाड़ी में बैटके चला जाना किसी दिए आप आज साम कुई चला जाना दे सकते तो आपको पुल्स वाले मिलेंगों वे सोदा सुपान से लेंगर छोड़ गाएंगे जब जागरूबता आप यहां गया था एट्स को लेकर के तो सबसे जादा जागरूब ट्रक ड्राइवर्स को किया गया मने कि जैसे कि अलग अलग और तो संबंद बना लेते हैं कई बार समझने जिया आपको बार की तो कोई इज़्ञत नहीं है बाहर तो मेवाद किसी वा कुट्ता वाल्य नोगरी बना र मानव सब्रता के क्रम में हम जब आगे आगे बढ़ते गए तो पता लगा कि आगे कैसी चीज होती है जो आपके जीवन को बदर सकती है आग के बारे में जाना गया तो यह हुआ कि अब गाड़ी आगे कैसे बढ़ी तो इसी सवाल ने जन्म दिया चकों को हमने खोजे चके और जब चके आए तो गाड़ी चल निकली तो किसी शायर ने लिखा कि चलती है गाड़ी उड़ती है दूल जलते हैं दुस्मन खिलते हैं पूल ऐसा आपने अकसर ट्रकों के पीछे लिखा देखा होगा लेकिन इसके अलावा हमने कई बार ट्रकों को लेकर हमारे जहन में कई सवाल होते हैं कि ट्रक चलते कौन कैसे हैं कौन चलाता है ट्रक ड्राइवर क्या दारूपी के गाड़ी चलाते हैं ट्रक ड्राइवर क् लोड ओर्लोड करके चलते हैं या फिर ट्रक ड्राइवर्स के साथ जो है चालान गलत किया जाता है या उन से जबर जबरन वसूली की जाती तब हम तरीके के सवाल है हम चुनाव यात्रा में है हमने सोचा क्यूं ना अब यहाँ पर ट्रक जिख गए हैं तो ट्रक ड्राइवर से बात करके समझा जाए यह आखिर ट्रकों की कहानी क्या है वो दुनिया जो आपके हमारे अनाज को हमारे सामान को ओट से बंदर गाहों से ला करके स्टे सजावट के लिए थोड़ा अच्छा लगेगा क्या लिख रखा है मंसूर की रानी मुंसर की मुंसर राज मुंसर राज तो जो ड्राइवर साहब उनका नाम है अच्छा यह साहिरी वायरी भी लिख रखती पीछे यह कहां से आया कोला पूर से लोड़ होके सामान कोला पूर्चा है क्या लिख रखा है साजिद मुंसर एस्टी सी एस्टी सी का बोड़ है जी इसकी फुल फोरम है हारून ट्रांसपोर्ट कंपनी शौक नहीं नक्ची जी मजबूरी है तो दिख्रण होगता है तो इसकी चमक से उसको पता लग जाएगा कि लोग नहीं लगाते हैं उसमें दिक्कत होती नहीं दिक्तानों लगाते हैं अचा आप लोग का नमबर जो होता है यह उस्टेम होते हैं इसमें 22 22 तेरा आट तो यहां तो ना इसको भी गाड़ी को बेरोजगारी का वो समझो इतना वो नहीं है इसके पास ट्रक है तो यह अरब पती आदमें नहीं यहां बेरोजगारी जो भी यहां सरकार आई यह मेवातियों को यहां सीधी कोव में मेव एक जात है मुसल्मान यह सीधी कोव में यहां इन इसिए मुसलमानों को किसी भी सरकार नहीं छोड़ा है लूटाइए हाँ कोई भी सरकार आजाए अब हमें थोड़ा आसे कौंगरेजा क्यों किreAST है यहां दस साल पहले वीजेपी थी दस साल तक वी जवे निराज किया है पहले तो तो कॉंगरेस थी हां कॉंगरेस थी सारे जो रोड जो रास्टे तो कॉंगरेस नहीं बनवाए इसंपे फाउडर क्या लगां ना चीपके तो आभी अपने ट्रकों में ट्रॉब्लेस टायर नहीं आपके यहां गाड़ियों में नहीं नहीं आपके शिळांगी 99 चालिस टन पेंतारिस टन वह नहीं करपाती हो जैसे मालों यह ट्रक है तो इसमें एक ट्रक में कितना लिटर तेलाता है एक ट्रक में कम से कम तो तीन सो लिटर नहीं तीन सो एक बार में ट्रक फूल कराएं और एवरेज किता देता है एक लिटर में से दो कि दो से ड्हाई बस माने तीन सो लिटर आप भराओगे तो कितना दूर जाओगे जैसे यह बाकी टायर तो जमीन पर है यह हवा में क्यों है यह इस से बोलते हैं 3 year x अच्छा अच्छा तो यह उठने वाराईगी जब अनलोड़ इन्हां गारी होती है जवी उठकर चलता है ज workflow हो जाती है अब यह लोड़ तो इसका चालान पड़ता है इस लिए इसमें न्यूटे डालने पड़ते हैं यह से टेक के चलोगे आप इसको तो एवरेज कम देगी तो इतनी देगी बराबारी देगी लेकिन टायरों के नुकसान नहीं होगा तो कई बार द्राइबर मैं देखता हूं उठाके चलते हैं क्यों उठाके चलते हैं वो अनलोडिंग में होता है जी टायर बचाने के लिए कुछ लोड भी हो तो नहीं बचना चाहिए जी लोड़ डावर क्यों चलते हैं उससे कुछ तो बजह होती होगी बस यह जी तौटा तो तोड़ा तो यह इसमें इसमें इस में आप लोग खुद से बीडिक कर लेते फिर गोगे यह इसमें और अमझा वह खुद से खुकता अ यह सब क्या लगा हुआ है इसमें यह सर बेल्ट है जो माल का सब हुआ है रस से वगेर अगेर रखते हैं तो इसमें जॉइंट है ट्राली में तो उससे उठाए जाता है टायर और यह सब एयर के लिए प्रेशर टंक है तो सारी गाड़ी प्रेशर किये जी अधर से आप दिखाएंगे अंदर चले इसके दिखाएंगे तो गुरु अब हम जा रहे हैं ट्रक में चढ़ने और इसका और सिस्टम काईदे से समझेंगे ट्रक के अंदर की दुनिया कैसे होती है रुख जाओ भाई जरा अरे बड़ा सजाग रखा है गुरु ट्रक आप ने इसको भी दिखाना दिखाएंगे आप यह बताओ कि इसमें आप ड्राइबर होते हो और एक खलासी होता है और कितने हाद में चलते हैं और यह पूरा जो इस तरी कि सजा रखा है इससे क्या कि लिए सजाते है इसको तो यह कुछ अच्छी लगना के लिए है मलूप लगती है उससे बड़ी हमस्त लगली ऐसे इसमें आप लूक तो इसमें अशी वाल पाछ्य खड़ी है अँ कितना गेर होता है इसमें जड़ा दिखाना इसमें आठ गेर होते हैं हाँ जी टाटवाड़ा में आठ होते हैं लेलेंड गाता हुआ उसमें दस होते हैं दस गेर होते हैं टाटवाड़ा में इसके गेर सिस्टम समझाओ बेग गेर यह पहला है दूसरा है तीसरा चोथा है पांच माच छटा कि साथ हूं आठ माच यह यह लो है इससे फोर फोर वाइफोर का है इसे लगाते ही यह चार उटार काम करेदा पाच्छा और क्या होता है तोड़ा मीटर उटर का सिस्टम बताई है जैसे कि अगर कोई गेर गलत लगेगा बोल देगी जहां पर चड़ना पाईगी इसका वह वाले सिस्टम में किती घाट में चड़ेगी तो इसमें कंट्रोल वाल लगाए हुआ अच्छा वाला तो इसको पर दबाना पड़ेगा एक बार तो उतर नी उतरती जब उतरेगी ने तो इसको लगा देंगो तो अपने अराम सुतरेगी किसी को गेर बिरेक लगाने की जर्लत नहीं कड़ेगा अपने हिसाब से उतरेग गाड़ी ऑटोमेटिक है अच्छा जिसको कार चलाना आता है वो ट्रक चला लेगा वो कार वालाई सिस्टम में सारा इसमें गेर ज्याद इसमें तो बिल्कुल वो पाच्छा खड़िये ने उसमें चांगली से गहर लगा देशा अच्छा वह आप देखोगा अभी अभी मैक्सिमम किता है स्पीड से चलती ट्रक इसकी स्पीड मैक्समें तो चारिज से साथ तक चलती है बिल्कुल आरा नॉर्मल दे बाहु ट्रक वाले दोड़ा भगा के लिए जाते हैं और हम लोंको बड़ा डर लगता है गाली चलाते हो स्पीड में कंपनी ने एक सो चारिस तक देखा दे रहा कि एक सो चालिस तक चल लों स्वानरा साहि test आपके साथ अपलो लंबी यात्रा सफर करते हो तो खाना वाना कैसे मेनेज करते हो अचा गाती हो बनाते हुझि हम उच्छे डिजे कि राखित और वार सारी बटन किसलिए लिए चिए यह इसमें सौंग चलता है यह इंडिकेटर वाड़ा है जिसार सारा वही सिस्टम है जो इसमें पंखा वाड़ा है जो तायर पंखा इदर लगा हुआ है वाह और एक वो टाइप टायर फिराग देखा रहता न आपको एक बटन उसकी है इसमें अच्छा वो नीचे आ जाएग न भीक ट्राइक जो कितने लोग चलते हैं यह ट रेक में दो यह बंदते रहते हैं दो बंद दोनों चलाते दो टेल गार प्रम कि जो मानकी कगा लह दूटो सता पाड़ा को दोने बाने के बढ़ देगा ल कर आए जासे से बेक लगानी कि ती ती गडाउन वूडाउन में लगानी है वहा पर खड़ा कर देगा अंदर बाहर करने है जिसे बेक लगानी भरनी है जब जा रहां हुआ अच्छा और ये ड्यक्रक कब का खरीदा गया होगा टेसाइब ऑठास अठाओनिस पॉड़े एक ट्रक की लाइफ कितनी होती हितना चलता है एक ट्रक उमर बताऊं कितनी है पूरिडूर्य्मुर्यक्राइव यह नहीं नहीं है कि अब बार झाल क Master एक अट काूर्यक्राइब करदेश 실्राइब पास साल में चुका के पूरी कर दी, तो फ्री हो गया वहां से, फिर दुबारा लोन उसी ट्रक पर क्यों लेंगे, पैसे लेने के लिए, अपनी मर्जी होता हूं, आप करा हो या ना करा, आपकी मर्जी होता हूं, तो ये एक ट्रक कितने साल तक ठीक ठाक चलता है, ठीक ठाक अब काम करा हूं बड़ाबर, उसकते ही होगा के साइं, पइस सालो में बड़ा खर्चाए होगा में खार्चान है तो पीचे ला ट्रक भी दिखाता हूं क्यों नहीं जमाइन के ट्रक कैसे आ रहें था तो एसी वाला तो गुरू अब यह अला ट्रक जो है यह नया ट्रक है अब नया ट्रक में क्या क्या खासी है तो यह भी जाना समझा जाए कि ट्रक वालों उसे लेकर हमारी बहुत सारे सवाल होते हैं और उनको लेकर के बहुत सारी भ्रांतियां भी है और बहुत सारे जानकारी भी हम जानना तो मैं कहा है कि आज लिल गए भाई लोग तो पूछा ही जाए इस पर भी चड़ना है तो अब टास्क काम होता है माई को ऊपर रखके चड़ेंगे जैसे आप कार में बेठे हो ने ऐसे समझो आप जैसे कि मानले कार में बेठे हो जो कार वाला सिस्टम पहले गाड़ी रहती ती जो उसका कंड़ाइटर रहता था जो खलासी रहता था वो भी घुमवा था इसको और जो डिलाइबर रहता था वो भी घुमवाता था तो पापा तो अब देवलो अब उंगली से घूम जा रहा है अच्छा तो यह आगे वाला टायर गूमता होगा पाकी पीछे मुव पर गूमेंगा जिसे कार का गूमेंगा अगला इसमें अच्छा चलता है इसमें जो बटन है यह सब थोड़ा सिस्टम बताओ क्या है इसमें एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरह चोदा पंदरह सोला बटन लगी हुए जी यह तो जैसे कि हैलप लाइन डिखरे इसमें को दिक्कत होईगी तो बाहर से फोन आएगा तो ब कि जी जिसे वाईरस आजाता इसमें जी वाड़ा छपा हुआ एसा वाईरस गाड़ी बंद हो जाएगी अपना आप चलना पाई जो वाईरस कटेगा उसके कटने के बाद में घ्रचल पाईगी अच्छा अब मुझी सिस्टम भी लगा रखा है तैना उना बसता है जिस्प् कब से चला लेते उट रखो पांच साल वे लाइसेंस लाएखे लाइसेंस घार घर चलते नहीं जो चलने लगे लाइसेंस के बारिकों यह इसमें आट पूरा एक्दम इसका कि जो गियर बॉक्स है वो जो इसका मीटर उटेर एक दम डिजिटल मीटर है आगाड इम कोई दिक्कत पर इसाने होता तो इसमें आजाएगा इसमें भाली किते इवरेज देती गेसी में इसमें भी आठ गेर है दस में जीर आठ तो ये है ये एक बेक गेर हो गया एक लो गेर हो गया लॉग एर क्या मतलब होता है लॉग एर पहला सुपजाद अताकत लगाता है चार उटेर चलते है इसके पाँजा इसमें फोर बाइब फोर हो जाता है यह भी बाई स्टेरा है उपका नाम क्या इम्राण अंसार आप पी शादी होगे सादी कब हुए जुप लोग डाउन प्र तो अभी कहा कहा जाते हु आप ट्रेकल करके यहां से जाती ए कांक रोला मोरभी मोरभी से एक जक्छा आपको इंडिया वही तक सबसे अच्छी जगह कहा लगी जो बढ़िया देखने सुन्दर लग रही है करना टक बढ़िया मौसम भी अच्छा रहता है वैसे ठंडा के खाने पीने के हर चीज किसी भीदाजी वहां पर करना टक में हमारे हिसाब से सबसे बढ़िया इज्जत औ कोई भी बंदा वेक्ति आएगा तो मेवाद में सबसे बढ़िया इज्जत मिलेगी उसके लिए जी बाहर जाते हो तो कैसा सुलूप होता आप लोग उसाथ ड्राइवर के लगे से होता है थोड़ी सी मिस्टेक हो जाए गाडिवारा से तो उसके लिए नूनी गाड़ी मिल इंसान से गलती होती है तो मार पिटाई करते हैं अगर जो किसी से गलती से कोई मानस भी मर जाता है तो ड्राइवर को भगा देते हैं और बाहर क्या करते हैं अगर जो किसी से गलती से कोई बंदा वेक्ति मर गया तो उसको भी मारेंगे बराबर से गाड़ी उसी गाड़ी क उन्हाएंSt ? भाहा؟ को एंसा कभी बार जो लोग पहलेशी आरोप लगदा की जडाइवर होते हैं भी दारुपी कि जलाते हैं इसWhen crisis होते हैं लुद्यवयर दारुपी कि चला दए लड़ी जली जो दारुपी नहीं के निडीक ज hello x तो आप लोग चलाते हो दियान रखते हो कि वाइक वाला गुजर रहा है तमाम लोग उजर रहा है ज्यान रखते हैं तो भागना पड़ देखें यहां से बैटे हुए इस तीसे मेप देखेंगा बराबर से रोसु दोनु उसी समु देखेंगा दो दो सीशे क्यों लगा रखते हुए तो जी नीचे वारे जैसे मानले आगे हो पाच हुए तो घड़की को पास में आएगा तो इस वाले में नहीं दिख रहा है नीचे से तो यह जो आप लोग चलाते हो और आप लोग कि क्या दिक्कत का सामना करना पड़ता है कभी इगर चलाते हो और क्या सबसे अच्छा होता है सबसा अच्छा ही हैं मजदूर करते हैं गित्वर्य यहांप़ करना पाएंगे कित्ना पैसे मलता हैं कə 10 सबार रहा जार रुप्या माही ने का झी 이 भी और कुछ इनाम मों मिलता है इस पर कुछ इनाम नहीं सब दो तो सब्सुरादें से ली चकर लगski काई दस बार दिना में चक्कर लगाएगा तो हजार ये पान सुर्कुया सेट जी देगा अपने बच्चों के लिए कुछ लेजा खाने के लिए वैसे कुछ नहीं मिलेगा इसे कई बार होता है कि इतने घंटे में सामान पहुंचा दो तो ये मिलेगा ऐसा इसके दिन होते हैं पांस दिन में पहुचा नहीं होगा इस ट्रक में क्या लोटे इसमें जी राजमा लोड धर इसको कहां जाना है लिए के दिल लिगे बटाउबाद जाहां भी लोटडिंग होगा होई जो वहां से काड़ी आईगी तो दिली आईगी आप लोगों को जिसे माली जे की एक जि है कि यहां सेमकुस हमाल लेला गया लोट किया फिर एक्जेक्ट उस जगह पर पहुंचना है करनाटक में यह कैसे होता है आप लोकेशन डलवा लेते हैं लोकेशन से पहुंच जाते हो इतने दिन से आप गाड़ी चला रहे हो सडके और के पहले से कुछ सुधरी यह या पिन में अब तो सुधरी यह जिसे मुंबाई में दिख्कत थोड़ी सी औरना तो हर जग रोड़ों पकाम चल रहा है सबसे बढ़ें सब्सक्राइब करनाटक में आपको अब दिल्ली मुंबाई वालाई मिला सबसे बढ़ें दिल्ली मुंबाई वाला जिए एक्स्ट्रेस हुए और अभी आप लोग को क्या दिक्कत का सामना करना पड़ता है कि अच्छी हो जाए तो और बढ़ियां ट्रक काम अच्छा हो जाएगा पैसा आप लोग को ज्यादा मिलने लग जाएगा अग्यादी आप अपर इसान करते हैं तो गाड़ी का ओन लाइन चालान कर देते हैं बोद इसमें स्टेक अपर गाड़ी में मतलब सो किलो वजन फालत होने तो उसको पर बीस जार उप्रा कर चालान कर देते हैं हाँ ये थोड़ा बताओ आप उजे आप लोगों का सामना कह होता कब कब कर दें वहां हर जेगा होता तो अर्टयू के सामने हर जेगा होता है और बीस जार प्राट की लिए थे मतलब इन पीट करांप फिर थोड़े डादा कि ली हो जावे जी बाहर का मामला बन जाता हो सबस्क्ताइब गज़ने शेटनु पहन कि पुल्कुल दादिगिरी करते हैं और पुलीस वाड़े होए है जो जोड़को एंटीर ए जोड़ते हैं जी जोड़ कर रहा था यहां पर बीचजार बेस्टो थी कि मेवाद तो बहुत कुछी आद मी रहते हैं और मेवाद को पारह मैं जी मेवाद के पता लगते हैं मेवाद के बन्दें बहुत ज़्यादा थासु उठा रहा गाए हिए अलग हमारे यहा पे काफी हिंदु भाई हैं को दिक्कत ना जी कैसी भी खूब मिल जुलक रहां जैसे नोजवान सब संग साथ रहां जी बागी बाहर कहीं चले जवाब बस यह पता लग जाए नहीं बहुत जादे दिक्कते जी अगर जो किसी को यह पता पड़िगे नहीं मेवाती है तो हम कि थी बाहर चले गए मेवात का बन गए तो पान दोर शेक नाम पे लड़ाई गया और नासर जोन हमा रहे इसमार जाद़ी थोड़ी से जाद तासुख मने की थोड़ी सी तो जो आपको पुलिस वाले नहीं चलान किया आपकी कोई गल्ती थी आपके पास ड़्स नहीं था इस सारी चीज थी खाली मेवात का एड्रस को अअसरी छाली नीसे डिली आते तो अब्हुत आती है यह यह वहित दी शौन करते हैं यह जैसे यह तो आप अभी बता हौब आहों कि इस तरिके और छिछ जिए भी चीज़ें आप लोग हुए वैसे पुलिस वाले क्या इसे रोक करके कहीं भी जाओक रोग लेते यह गाड़ी जाहीगी संदिनेद सब एक press लेधी आरेको descriptions पमल दोग वे क्वेस में भीञ्व एफ जो ऐसा भी होता है कि रिस्वत तो देके छूट जाओ, हर जगर रिस्वत लेते हैं कितना है कहीं हजार कहीं दो हजार दिल्ली टूल से थोड़ी सी आगे चलए जाओ फुल इसवाले खड़ें पाएंगे, आप किसी गाड़ ही बैटके चला जाना किसी दूब आप साम कुछ आपको फुलिय मेलेंगे में सौद्शुपान ड़ा और छोड़ देंगे लेंगे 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 और भागादी तो आपका फोटू खेंच को ओन लाइन चालान कर देंगे अइसा है तो जैसे आप लोग कभी किसी शिकायत नहीं करते इसा क्यों हो रहा है शिकायत करने पर तो जो मैन उनका मुख्या होता है वही गाड़ी गुपतार देता है मार पीट करने लगता है ड्राइवर के हमेती कहां जी ड्राइवर को तो बिल्कुल ही कोई ना जब कुट्त वाड़ अपने ट्रांस्पोर्ट वालों से बूले कि वही इसके लिए मारी आवाज उठाईगे आवाज कोई ना उठाजिए किसी से बॉलो कोई आवाज नहीं उठाए और जिसे ट्रक में कुछ गड़बर हो गई तो मालिक भी कौहेगा कुछ बिल्कुल कहेगा मालिक तो अगर अ एक चीज और बताईए जिसे ट्रक वालों के बारे में कहते हैं कि कई बार ट्रक वालों की गलती से या ट्रक वालों की ओवर स्पीडिंग की वज़त से लोगों की जान जाती है तो इसमें आप लोग क्या सुचते है आप कहीं पर देख लिए कोई भी ड्राइवर है आप ज जोटा सा जानवर पेकर रोड़ पेस जाएगा तो उसको भी बचाएगा बस इतने जिसके टाइम की गाड़ी होईगी वह भी 55 बस खूब आराम से रोख जाता है बागी जब एकदम सामने आ जाएगा जब दिक्कत हो जाता है नहीं तो कोई ड्राइवर मन से नहीं करता है काम जी और एक चीज और मैंने सुना जिसे लोगों में बताते हैं कि जो ट्र अधार साल का मुस्लिम लड़का हो गए तो उसकी तभी रिष्टे हो जाएंगे कैसे कहा होते जैसे कि अपना आसपास गाउं से हो जाते हैं डस-बीस किलमेटर आगे से यहां पर साधी में कोई दिक्कत नहीं यहां से पंद्रह साल होना एक बाद में रिष्टा वाना चाल साल में देखा हो कि पीछे जब जाग रुपता अभियां चल रहा था एट्स को ले करके तो सबसे ज्यादा जागरुक ट्रक्रइवर्स को किया गया जो निरोधक होता है उसको लेने के लिए तो ऐसा होता है कि आप लोग बाहर जाते हैं कुछ इस तरीके की चीजें कभी सुनी हमने तो नहीं सुनी हफ्ता हफ्ता दस-दस दिन बाहर रह रहे हैं ना सुनी हमने इसको अभी तक ना सुनी मैंने की जैसे की अलग अलग और तो से संबंद बना लेते हैं कई बार तो उसमें जो है बीमारियां हुई ऐसे कुछ के स्टडीज आई तो उसके बाद जागरुकता अभियान चलाए गया इसको लेकर आपने कुछ सुना पहली बात जी हमारे मेवाद का कोई बंदा ऐसे रहे जो बाहरी रहते हैं तो यहां पे आपने बहुत अच्छी बात आई जानकारी थी ट्रक के बारे में और आपके जो लोग है उन से बात करके इसको खतम करेंगे बात्चीतों लेकिन बड़ा आनन्द आया है आपके ट्रक में बैट करके इसमें बढ़ियां आपने गद्दा अच्छा अच्छा शूल इसमें आपके अच्क जाएं परेव जब दूसरा उसको नहींना जाएगी दूसरे खड़ा कर देगा दोनों लोगों चलाना एक जी यह आप लोगों ने नहीं जानकारी थी लेकिन इनका जो आरोफ है कि रस्टा-चार होता है इनके ट्रकों को रोका जाता है कही बार इनसे जबरीव असूली की जाती है यह ठीक होनाँ चाहिए ठीक हो जाए तो ड्राइवर आराम सेगे चलाए यह जो पैसा देते आप लोग् रुपे देगा कम से कम आठ साथ हजार रुपिया तो पुलिस खर्च हो जाएगा आठ साथ हजार रुपे दिल लिग अंदर आप इंट्री करोगे ने टूल कटाने को बाद में पांच नंबर वाड़े मिलते हैं जा आप वो कुछ चालान वाला नहीं करते हैं वो कम से कम चार अधिक दिल लिग खुषएगा साम को तो आप आपके सामने पैसा देए जाएंगे किसी भी दिन चला जाएंगे हमारी गाड़ी देली गी कम से कम 10 ये 15 गाड़ी डिली गुषगी हर गाड़ी से पांच घजार प्रे हर गाड़ी से पुलिस खर्चा के लिए अलग्स दिया किसी दिन जब किसी गाड़ी को नहीं मिलते तो उसको तो कहा तो सो रुपर भी खर्चा नहीं हो पुलिस खर्चा से और किसी को मिल गए तो उसको का तो पांच ये 6-7 जार रुपर खर्चा आजाएगा आप समझ रहे हैं भाई के कहने मुताबिक ये ब्रष्टा चार जो है इतना सिस्टमेटिक हो गया है कि इन लोगों सको अपनी नियती मानली है जो ट्रक का ड्राइवर है वो पांस दस जार रुपर ट्राइवर को अश्ट्ना पूलिस का पहुनिक लगना है तिना आटीयों को जाना ही जाना है आप समझ Ben कि यह सारा पैसा चिब यह अपनी जेव से देते हैं तो इसमें को सामान लादा हुआ सामान आटोमय्टिक महंगा हो झाता है तो हम तक कोई सामान पुहुछता है। वह वैसे ही महंगा पहुंचेगा एक सिस्टमेटिक ब्रश्टाचार की चेन है जो हमारे आपके घरों के अंदर तक गुस्पैट करती हमको लगता है हमको क्या मतलब ट्रक वाले पैसा ले रहा है अब यह ट्रक वाला जिसे मानली चना या राजमा लेके जा रहा है तो उस राजमे की कीमत में ट् जिहान देने वाला नहीं है और सवाल उठाने पर इतना इस यह एक्दम सिस्टमाइटिक हो गया है कि मत इसको खतम ही नहीं किया सकता क्या है यह और बढ़ रहा है कम नहीं हो रहा है कोई पुलिस वाला आएगा डंडा रोक के आपको जो है ले लेगा पैसा वे तो चोटा स देना पड़ता है अब आप आज नायट में जो से कई गाड़ी आप जाकर देखो अगर दो जाके मिल गया 10,000 पक हैं जो जो के पुलीश वाले मिल गए तो 10,000 रुपी देना पड़ता है मिलते हैं पर्मनेंट इंप पता है इस गाली को नहीं है नहीं रोक पाते हो वाकिया रोकते हैं और आपने नहीं रोका तो उनलाइन चालान कर वागा उनलाइन चालान है पीछे कर आज अगर हाथ लग गया तो फिर ड्राइवर को बढ़ हम आ रहे हैं आप लोग साथ कभी मार पीट हुई लिए जाद अतर में दिली जाता ही नहीं इस डर के वज़े से में दिली जाता ही न हैं अब जाती हो अब अब साथ हुई मार पीट नहीं गाड़े को शाट हुआ है हुआ होड़ा बागी जोडने पड़ते हैं फिर पेसे देने पड़ते हैं ड्राइब की नियुक्त होती है तो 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 होता है साथ देखिए समाज में हर किसी की अपनी जिम्मेदारी है ड्राइबर की जिम्मेदारी है कि वो गाली आराम से चलाए और उससे किसी की जनहानी ना हो किसी का धनहानी ना हो लेकिन समाज की जिम्मेदारी है कि यह आपके समाज का तपका है जो आपकी जरुवत का समान आप तक पह तो इनको भी पूरा सम्मान दिये जाने की जरूत है जो लोग ऐसा नहीं करते हैं उन्हें सोचना चाहिए यह लोग इंसान है रात रात गाड़ी चलाते हैं मेहनत करते हैं और उससे पना पेट पालते हैं कोई धन्ना सेट तो है नहीं है जैसे बता रहा था भाई दस हजार ब ढाट है यह राज जेदर राजी राजस्थान का भी बता रहे थे यह अंध्य प्रदेश का भी बता रहे थे और हमने पहले भी कही सारे रिपोर्ट्स पे देखा ए ये तोल का पैसा जो है लगता है क्या चीज़ों काफी में कि लिखा हुआ रहा है ता जिस मालिक को दिखा वो नहीं मानते जिये से बागी अपने जैसे दस गाड़ी पांच गाड़ी है वो सेट मान लेते हैं सब को पता है कि आरटे उन जाद अधिकत आप लिख के रखते हो सब इसका तो कोई पर्ची मिलता नहीं है अगर जो एक नंबर से पेसा दिया जाएगा एक नंबर से लिया जाएगा तो उसका पर्ची मिलेगा जैसे कि ओन लाइन चाला है नहीं होगा तो तो कहीं पर पुरी बात्चीत का सार है यह पूरा समझने वाली बात है आपको यह पूरी बात्चीत कैसी लगी उमीद करते हैं आप कमेंट को जरूर बताएगे नमस्ते मेरा नाम अभिना प चलने के बारे में ट्रक कैसे चलता है किया फायदा है क्या नुकसान है क्या समस्या है सब बात आपको बातचीत कैसी लिए कंश्या जरूर बताएगे मेरा नाम अभिनो पांड़े में साथ यम्री के पिछे मेरे साथी हनी जी है जो बड़ी मुश्किल से अपने आपको इस में समेट करके शूट कर रहे थे देख तेरे दी ललन टॉप शुक्रिया